हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ गौरब और इस वीडियो में जिस इटेलियन सीरिया के मैच काम प्रिव्यू करने वाले हैं वो खेले जाएगा AC Milan वर्सेस नेपोली के बीच तो गाइस AC Milan और नेपोली दोनों ही सीरिया के टॉप क्लप्स में काउंट होते हैं इस सीजन नेपोली का पर्फरमेंस तो अंडर दिया न्यू मेनेजर एंटोनियो कॉंटे बहुत बहुत इंप्रेसिव रहा है लेकिन गाइस AC Milan ने अंडर दिया न्यू मेनेजर फोंसे का अभी तक बहुत ज़्यादा एवरेज साही पर्फॉर्म किया है अगर मैं आपको पॉइंच टेबल दिखाओ तो नेपोली टॉप अप दर टेबल में है नाइन में उनकी सेवन विक्टरी है एक ड्रॉए एक लोस है 16 उन्होंने गोल स्कोर किये 5 गोल कंसीट के और 22 उनके पॉइंट है तो देखा जाए नेपोली अभी टाइटल रेस में स 14 इनके पॉइंट है तो देखा जाए मिलान काइंड ऑफ मिट टेबल में है जबकि नेपोली टॉप अब दर टेबल में है अब गाईज यह जो मैच है मिलान के घर में है अल्दो मिलान ने भी तक इसीन एवरेज किया है लेकिन अपने जो होम मैचे तो उसमें इनका वेरफ तो अभी के लिए स्मॉल लिक में हम नेपोली को भी बैक करते हुए अपनी टीम बनाने वाले हैं अब गाईज सबसे में चीज इस मैच के लाइन अप आने के वाद जो भी फाइनल टीम में अपडेट होगी वह आपको मिलेगी हमारे टेलीगराम चैनल में तो जो मेरे टेल सब्सक्राइब करते हैं नेपोली से तो गाईज नेपोली मेरे अकॉर्डिंग इस मैच को जीतने के लिए फेबरेट टीम है अभी में इनके मैक्जिम यानि कि मैं स्यान प्लेयर नेपोली के इपिक करने वाला हूँ तो इनकी प्रोइबल लाइन पे नज़र डालते हैं मेरेट होने वाले इनके गूलगी पर चार इनके डिफेंडर होंगे डी लोरेंजो, रहमानी, बुवान गिन्नो एंड ओलिवेरा अब इस मैच में अगर दोनु में मुझे किसी एक टिम को क्लिंशीट के लिए बैक करना हूँ और मैं करूँगा नेपोली को तो मैं मैं मैक् रहमानी के अलावा बागी तीनों डिफेंडर को ले रहा हूँ, डी लोरेंजो, ओलिवेरा दोनु अटेकिंग वाइस भी अच्छे हैं, डिफेंसिवक भी कर लेते हैं और बौन गिन्नो जो है, टेक्लिंग इंट्रसेप्शन वाइस इनके बेस्ट डिफेंडर है, तो इस वह से मैं डी लोरेंजो, ओलिवेरा और बौन गिन्नो को ले रहा हूँ, अगर आपको रहमानी लेना है, तो आप ओलिवेरा वाले प्लेस में रहमानी ले सकते हो, अधर वाइस आप चारो डिफेंडर के साथ भी जा सकते हो, अगर आपको शोर है, नेपोली की क्लीन शीट जाएगी, बट राइट नाव मैं रहमानी छोड़के, डी लोरेंजो, बौन गिन्नो और ओलिवेरा के साथ जा रहा हूँ, अब डिफेंसिव मिट्विल में बिली गिल्मॉर खेलिंगे, जो लास्ट यहन तक ब्राइटन में खेलते थे प्रीमियल लिग में, अच्छे डिय है नेपोली के और इस यहर इनका अभी तक नेपोली के लिए जितने ही मैजेस के लिए उसमें पर्फोमेंस अच्छा रहा है, गोल असीस भी आ रहा है इंसे, और बिना गोल असीस की भी अच्छे पॉइंट देते हैं, तो मैं मैं मेक टॉमी ने को यहाँ पर शोल ली पिक क दे सकते हो, बड़ अभी जो मिलान है, उनका डिफेंस भी कोई बहुत ज़ाँ सॉलिड नी है, तो मैं यहाँ पर पोली इटानों को ट्रस्ट करके पिक कर रहा हूँ, भागी गाइज लुकागु और क्वाराट्स के लिए इनके दोनु टैलिसमन है, दोनु यह बहुत अच तीन में डिफेंडर लेगिया, दी लोरेंज और बॉन गिन्नों एन ओलिवेरा, इसके लाव में मेक टॉमिने, पॉलिटानो, लुकाकु एन क्वाराट्स खेलिया को पिक करके गया हूँ, अब गाइज हम बात कर लेते हैं अपूरेंट एसी मिलान की, तो माइक मैनियान होन अब गाइस जो इनके लेफ्ट बैक है, हननान्डिस वो इसमेच में सस्पेंडर है, इस वेचे टेरा चियानों यहाँ पे खेलिंगे, फिलाल, अभी के लिए मैं मिलान का एक डिफेंडर लिया रहा हूँ, लेकिन अगर आपको लगते हैं इनकी थ्रेशिंग हो जाएगी, जिसके बहुत जादा चांसेस तो नहीं है, बट इस्टिल आपको लगते हैं, तीन, चार, पांच गोल ऐसे नैपोली कियाएंगे, तो आप इनके सारे डिफेंडर स्किप भी कर सकते हो, बट अभी मैं दो में से कोई एक डिफेंडर भी कर रहा हूँ, दो यहाँ पे परसन रोयल ले सकते हो, यहाँ पे आप अपने अगोडिंग कॉल लेलना, अगर इनका कोई डिफेंडर लेना है, बट फिलाल मैं पावलो भी ले रहा और मैं बाकी तीनों डिफेंडर को इगनोर कर रहा हूँ, यूसुप फोफानल डिफेंसिव मिडफिल में खेलिंगे, अभी मैं इगनोर कर रहा हूँ, फिलाल गाइस में लॉफ्ट शीक को भी करके चल दा हूँ, I think बिना गोल असिस के डिसेंट पॉइंट दे सकते हैं, ऐसे मैचेज में इनके अच्छे काज़े पॉइंट आ सकते हैं, और बॉक्स टु वाक्स आगे गोल असिस करने में भी व अभी वहल है, तो मैं फिलाल के लिए, लफ्ट शीक पर अभी के लिए, अभी मिट फिल में पाइंट ले रहा हूँ, अब राइट विंग में चुकु जो खेलेंगे, लाश मैंच में जो सीरिया का मैच्छोस में गोल जरूर रहा है, लेकिन कंसिस्टेंट बहुत तो मैं फिलाल, वोकाफोर और चुकु जे, दोनों वाइट प्लेयर्स दोनों इनकंसिस्टेंट है, तो दोनों को ही मैं इग्नोर कर रहा हूँ, अब पुलिसिज जो है अभी तक के इनके बेस्ट प्लेयर है, टॉप स्कोरर है मिलान के, बहुत अच्छी फोर्म में है, और पेनाल्टी टेकर भी है, तो गाइस मैं पुलिसिज को शोल्डी भी करके चल ला हूँ, अलवेरो मुराटा इनकी न्यू साइनिंग है भी तक, दो तीन गोल माने, डिसेंट सा परफ़मेंस किया है, लेकिन बहुत जादा मैं मुराटा पर ट्रस्ट नहीं करता हूँ, और न साथी गाइस मैं पुलिसिज और लॉफ्टर स्चीक को फिक करके गया हूँ, पेनाल्टी पुलिसिज लेते हैं हो सकता है, मुराटा भी ले ले, क्योंकि जब पुलिसिज ने पेनाल्टी ली थी, तब मुराटा फिल्ड में नहीं थे, तो इन दोनों में कोई भी इनकी पेन तो मैं एक 2-0, 1-2-1 क्लियर कट नैपोली विक्ट्री के साथ जा रहूँ, तो अभी ये मेरी डेमवर रफ टीम है, गोलगीवर मैंने मैनियान लिये, तीन मैं नैपोली के डिफेंडर लिग है, डी लोरेंज हो है, ओलिवेर है, बोन गिन्न है, एक डिफेंडर में मिलान का लिगे हूँ, पावलोविच, मिट्फिल में गाइज मैंने मैंने मेक टॉमी ने और कॉरार्स के लिए लिये, वहां मैंने पिलिशिच और लफ्टर चीक को पिक किया, और फ़र्वर्ड में मैंने पॉलिटानो और रोमेलो लुकाको को पिक किया है, अब गाईज यहाँ पे अब शोर हैं, पॉलिटानो गोल असिज नहीं करेंगे, तो आप इनको अटागे आतो डिफैंस में रह्मानी या मिट्फिल में समवल लाइक अंगीसा के साथ जा सकते हूँ, तो गाईज यह आप दो-तीन चेंजेस कर सकते हो, बागी मैं और बहुत जाज़ चेंजेस रिकम आपडेटेड जो भी फाइनल टीम होगी, वह आपको मिलेगी हमारे टेलिगराम चैनल में,